इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। एक्जिमा एक त्वचा की स्थिति है जहां त्वचा के धब्बे सूजन, खुजली, लाल, फटे और खुरदरे हो जाते हैं। Clobetax-S Ointment एक्जिमा में सूजन और खुजली के इलाज में मदद करता है। जब सही तरीके से उपयोग किया जाता है तो यह एक सुरक्षित और प्रभावी उपचार होता है। Clobetax-S Ointment आपकी त्वचा की जलन पैदा करने वाली प्रतिक्रिया के कारण होने वाली लालिमा, रैश, दर्द या खुजली को कम करता है। यह आपके आत्मसम्मान और आत्मविश्वास में सुधार करता है क्योंकि आपकी उपस्थिति बदलती है। आपको हमेशा निर्धारित अनुसार क्रीम या मलहम का उपयोग करना चाहिए और केवल वही राशि लागू करनी चाहिए जो आपको बताई गई है। जब तक इसका पूरा लाभ पाने के लिए बताया गया है तब तक इसका इस्तेमाल करते रहें। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभावित क्षेत्र को साफ और सुखाएं और धीरे से मलहम की मालिश करें। Clobetax-S Ointment दो दवाओं का एक मिश्रण है, क्लोबेटासोल और सैलिसिलिक एसिड, जो एक्जिमा और सोराइसिस का इलाज करता है। क्लोबेटासोल एक स्टेरॉइड है जो उन केमिकल मैसेंजर यानी कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स को बनने से रोकता है जो त्वचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं। सैलिसिलिक एसिड एक केराटोलिटिक दवा है जो केराटिन के गुच्छों को तोड़ती है, मृत त्वचा कोशिकाओं को हटाती है और त्वचा को मुलायम बनाती है। यह त्वचा में क्लोबेटासोल के अवशोषण को भी बढ़ाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।